नमस्कार स्वागत है आपका आप देख रहे हैं एजिकेशनल आपजेक्स आज 23 फरवरी 2018 को के बीएस का आखरी एक्जाम हो जाने के बाद से ही अप्यारतियों में लगातार आंसर की को लेकर चर्चाएं जुरो पर है एक दूसरे चर्चाएं की जा रहे हैं आखर आंसर की सुस्य माल wichtig के दूसरे तो चलिए देखते हैं के इंटरेंस एक्जाम के नाम से एक वैप्साइड है यह अपने अपने एक कि सतर रखती है तो इसकी वैप्जाईट के आप से देख लेते हैं कि आं सर की रह निवाण ए है तो इस वैपशाइड यहानिंटय में आपार दोय वो डाली जाएंगी after four days कितने दिन बाद four days बाद यहां लिखा हुआ है और आगे पढ़ लेते हैं because it makes more result यानि more अनाश्टू के बहुत ज्यादा दिन लेने वाले ज्यादा time लेंगे कि इसके दिने में वो मुझे अभी लग रहा है दो महीने लेंगे इसके हम और वीडियो और बनाएंगे आगे भी लिखा हुआ है प्रूफ उसके प्रूफ रिस्पॉन्स प्रूफ के लिए five days का time दिया जाएगा यानि इस वेपसाइट ने हमें four days बताया four days का answer की का prediction उसने दिया है औ आंसर की को देखिए यहां पर देख सकते हैं इनका कहना भी है यह के इंद्रेविदल संस्थन विल प्रूफ रवाइड की ऑनियर्स ओफिस वेपसाइज आफ्टर थ्री और फोर डेज यह भी थ्री और फोर डेज कह रहा है यानि चार से तीन से चार दिन यानि आज से लग प्राइबंट एला यान वारे यह मिनिश्टरी से आतीए है कौन कवियर्स किंद्रेव दियाल संस्थान मिनिश्टरी के तहत आती है अवी थीक है , यहर्ण है किंद्रे विधयलसंस्थान के अंतरगत ही आती है यानि KBS और NBS दोनों एक ही इंड़स्टी के अंतरगत आती हैं और यह आपको बिल्कुल पता होगा कि KBS का जो NBS का जो एक्जाम हुआ था उसकी आंसर की फोर डेज के अधनर आ गई थी विदिन फोर डेज तो ओविसली सी बात है आगर समझें तो कि KBS का जो है वो भी आंसर की जल्दी से जल्दी आ जाएगी तो यहां पर तीन तरीके से बिस्क्राइब करके हम समझ गए होंगा कि इसका आंसर की क्या रहने वाली है ओके यू कैं स